नमस्कार, मैं आपका हिंदी अध्यापक पंकज भारद्वाज आज आपके अपने English Baba चैनल पर सीबीएसई कक्षा 10 के काव्यखंड क्षितिज भाग दो के अध्याय एक सूरदास के पद लेकर हाजिर हुआ हूँ। अगर आपने इसे ध्यान से सुना तो परीक्षा में जो भी प्रश्न आएगा उसका आप उत्तर उचित तरीके से दे पाएंगे। सूरदास ब्रजभाषा के महाकवि हुए हैं, जिनकी रचनाओं में ब्रज की झांकियों के साथ साथ कृष्ण लीलाओं का भी मनोरम चित्रण मिलता है। ब्रज क्षेत्र में आज भी सूरदास के लिखे पद गाए जाते हैं। पेश है कुछ ऐसे ही चुनिंदा पद। यहाँ पर एक बात मैं बताना चाहूँगा कि वीडियो के अंत में मैं आपसे प्रश्न पूछूंगा, जिसका उत्तर आपको वीडियो के आरंभ, मध्य व अंत में निहित होगा, इसलिए आप ध्यान से इसको सुनिएगा। प्रेम को छू न सके ज्ञान के सौ सौ तीर, उद्धव पर भारी पड़ी गोपियों की पीर। देख के उन बावली गोपियों को प्रेम में, मन में सोचा क्यों नहीं है मेरी ये तकदीर। सूरदास जी का जीवन परिचय। सूरदास जी का जन्म सन 1478 में हुआ। एक मान्यता के अनुसार उनका जन्म मथुरा के निकट रुणकता या रेणुका क्षेत्र में माना जाता है। दूसरी मान्यता उनका जन्म स्थान दिल्ली के पास सीही माना जाता है। उनके प्रसिद्ध ग्रंथ की बात करें तो तीन ग्रंथों की रचना की थी, सूरसागर, साहित्य लहरी और सूरसारावली। इनका सबसे अधिक लोकप्रिय ग्रंथ सूरसागर था। सूरदा सूरदास जी को वात्सल्य और श्रृंगार का श्रेष्ठ कवि माना जाता है। इनकी कविता में ब्रज भाषा का निखरा हुआ रूप मिलता है। इसी पद में जो मेन करेक्टर हैं, मेन चरित्र हैं उद्धव जी, उनको भगवान कृष्ण आज्ञा देते हैं, जो इनके ही चाचा जी के लड़के हैं, इनके सखा भी हैं और बड़े ही अच्छे भ्राता भी हैं। उनको कहते हैं कि गोपियों को ज्ञान देकर आओ, उन्हें समझा कर आओ। सूरदास जी के पद ये सूरसागर के भ्रमर गीत से यहाँ से चार पद लिए गए हैं। कृष्ण ने मथुरा जाने के बाद स्वयं न लौटकर उद्धव को भेजा कि जाकर गोपियों को निर्गुण ब्रह्म और योग का उपदेश दीजिए और उनकी विरह वेदना को शांत कीजिए। गोपियां ज्ञान मार्ग के बजाय प्रेम मार्ग को पसंद करती थीं, इसी कारण उन्हें उद्धव का यह संदेश पसंद नहीं आया और वह उद्धव पर व्यंग बाण छोड़ने लगी। उद्धव मत अइयो समझाने। प्रथम पद, उधो तुम हो अति बड़े भागी, अपरस रहत सहने तगाती, नाहिन मन अनुरागी। पुरी इन पात रहत जल भीतर, तारस देह न दागी, ज्यो जल माही तेल की गागर, बूंद न ताको लागी। प्रीति नदी में पाँव न बोरियो, दृष्टि न रूप परागी, सूरदास अबला अब भोरी, गुर चांटी ज्यो पागी। पंक्तियों के माध्यम से गोपियां कहती हैं कि आप तो भगवान कृष्ण के परम सखा हैं, उद्धव पर व्यंग करती हैं कि आप इतने निकट रहते हैं, तब भी उनके प्रेम में नहीं बंधे। कितने बड़े भाग्यशाली हैं आप कि जो कृष्ण से जरा भी मोह नहीं रखते आप। कृष्ण का प्रेम रस आपको अछूता है, आप उनके स्नेह के धागे से बंधे ही नहीं, उनकी विरह वेदना आपको बिल्कुल भी नहीं। उद्धव, तुम तो कमल के उस पत्ते की तरह हो जो जल के भीतर रहकर भी गीला नहीं होता। उस तेल के गागर की तरह है जो पानी डुबो देने पर भी उसमें पानी की एक बूंद नहीं ठहरती। ठीक उसी प्रकार कृष्ण रूपी प्रेम नदी में रहकर भी उसमें स्नान करना तो दूर, तुम पर एक छींटा तक नहीं पड़ा। तुम उनके रूप सौंदर्य का दर्शन तक नहीं किया। उद्धव, तुम विद्वान हो जो कृष्ण के प्रेम में नहीं बंधे। हम गोपियां तो बहुत भोली भाली हैं, हम तो कृष्ण के प्रेम में कुछ इस तरह से बंध गई हैं जैसे गुण में चींटियां चिपक जाती हैं। जब ये पत्र उन्हें सुना रहे होते हैं तो उन्हें पत्र नहीं, ऐसा लगता है कि भगवान कृष्ण वहां उपस्थित हैं, भौरों में, फूलों में, पत्तों में, और गोपियां उनसे बात करती हैं। चित्र के माध्यम से आप देखकर समझ सकते हैं। मन की मन ही मांझ रही, कहिए जाए कौन पे ऊधो नाही परत कही। अवधि आधार आस आवन की मन तन बिथा सही। अब इन जोग संदेशन सुनि सुनि बिरहनि बिरहि दही। चाहति हुती गुहारि जितहि ते उत तिव धार बही। सूरदास अब धीर धरो क्यों मर्यादा न रही। गोपियां कहती हैं उद्धव से कि जब कृष्ण गोकुल से चले गए तो हमारे मन की व्यथा मन में ही रह गई, अभिलाषाएं मन में रह गई। हम कृष्ण से बात कहना चाहती थी, लेकिन अब हम बात कभी नहीं कह पाएंगी। उद्धव के द्वारा कृष्ण को संदेश भी भेजना नहीं चाहती कि इतने लंबे समय से तन और मन की हम हर प्रकार की विरह की व्यथा को सहन कर रही थी कि एक दिन श्री कृष्ण आएंगे और हमारे सारे दुख दूर हो जाएंगे, परंतु श्री कृष्ण नहीं आए और हमें योग का संदेश लेकर अपने अनुज सखा उद्धव को भेज दिया। हे उद्धव, जब किसी के जीवन में दुख आता है तो वह अपने रक्षक को पुकारता है। यहाँ तो हमारा रक्षक ही हमारे दुख का कारण है। अब हमारी एकमात्र आशा ही टूट गई है कि हमें पता है कि कृष्ण नहीं आएंगे। वैसे प्रेम की मर्यादा तो यही है कि प्रेम के बदले प्रेम दिया जाए, परंतु श्री कृष्ण ने हमारे साथ छल किया है, हमें धोखा दिया है। इस चित्र के माध्यम से इंगित होता है कि कैसे विरह में परेशान हैं गोपियां, उनके विरह में पशु पक्षी पेड़ पौधे सब व्याकुल हैं और उद्धव को कृष्ण मानकर सुन रहे हैं।
हमारे हरि हारिल की लकड़ी, मनक्रम वचन नंद नंदन उर यह दृढ़ करी पकड़ी। जागत सोवत स्वप्न दिवस निशि कान कान जकरी, सुनत जोग जागत है ऐसो ज्यो कगुरी करुई ककरी। सो तो व्याधि हम हमको ले आए, देखी सुनी न करी, यह तो सूर तिन्हीं ले सौंपो जिनके मन चाकरी। गोपियां कहती हैं, उद्धव जिस प्रकार हारिल पक्षी लकड़ी को मजबूती के साथ अपने पंजों में जकड़े रहता है, अपने जीवन का आधार समझकर उसे गिरने नहीं देता है, उसी प्रकार कृष्ण भी हम गोपियों के जीने का आधार हैं। हमारा वह नंद का पुत्र श्री कृष्ण सब कुछ है। हमारा रोम रोम सोते जागते दिन रात स्वप्न में श्री कृष्ण का ही नाम जपता रहता है। उद्धव का कृष्ण का योग संदेश किसी कड़वी ककड़ी के समान लगता है। गोपियां कहती हैं, हमें प्रेम का रोग लग चुका है और जिसे प्रेम का रोग लगा हो उसे कोई और कुछ और नहीं सुहाता, इसलिए ये योग संदेश हमारे किसी काम का नहीं। चारों ओर चित्र के माध्यम से देख सकते हैं कि कैसे उनकी दशा हो गई है कि जिधर लगता है कि शायद हमारे कृष्ण यहाँ हैं, यहाँ हैं, यहाँ हैं, वो चाहे पशु हो, पक्षी हो, पेड़ हो, पौधे हो, सबकी व्यथा यही है। हरि है राजनीति पढ़ियाए, समुची बात कहत मधु करके समाचार सब पाए। एक अति चतुर होते ही पहले ही अब गुरु ग्रंथ पढ़ाए। बढ़ी बुद्धि जानो हो जिनकी जोग संदेश पठाए। ऊधो भले लोग आगे के परहित डोलत धाये। अब अपने मन फेर पाइए चलत जो होते चुराए। ते क्यों अनीति करे आपुन जे और न अनीति छुड़ाए। राजधर्म तो यह सूर जो प्रजा न जाते ही सताए। उद्धव पहले से ही चालाक हैं। कृष्ण ने उन्हें राजनीति का और पाठ पढ़ा दिया है और वह छल कपट के माध्यम से बड़ी चतुराई के साथ श्री कृष्ण का योग संदेश लेकर आए हैं। गोपियां व्यंगपूर्ण उद्धव से कहती हैं, कृष्ण ने राजनीति पढ़ी है, वह किसी चतुर राजनीतिक की तरह हो गए हैं जो उद्धव को हमारे पास भेजा है। कृष्ण तो पहले से ही चालाक हैं और अब तो बड़े बड़े ग्रंथ भी पढ़ लिए हैं जिनसे उनकी बुद्धि काफी बढ़ गई है, इसलिए उन्होंने उद्धव को हमारे पास योग संदेश लेकर भेजा है और उद्धव से ही हमें यहाँ के सारे समाचार प्राप्त कर लेंगे। वैसे तो उद्धव जी की कोई गलती नहीं, क्योंकि वैसे वो तो दूसरों का कल्याण करते ही हैं, उन्हें बड़ा आनंद आता है दूसरों के कल्याण में।
कृष्ण के बारे में कहती हैं कि जब वो गोकुल से मथुरा गए थे तो हमारा हृदय भी साथ ले गए थे, वह हमें वापस कर दो। तो अत्याचारियों को दंड देने के लिए गोकुल मथुरा गए थे कृष्ण, लेकिन अब तो खुद ही अत्याचार करने लगे हैं। सो हे उद्धव, कृष्ण जी जाकर कहना कि एक राजा को हमेशा अपने प्रजा के हित का कार्य करना चाहिए, उनको कभी दुख नहीं देना चाहिए, और यही राजधर्म है। ये राजधर्म समझाते हुए कृष्ण अपनी व्यथा बताती हैं, कृष्ण से अपनी व्यथा से कहती हैं, और उद्धव बड़ा विचलित हो जाता है। इतना विचलित हो जाता है कि ज्ञान की पोथी लेकर आया था और प्रेम की पोथी पढ़ चला। बाल बिखरे, तन पे कपड़े अस्त व्यस्त हो गए, ब्रज की धूली में, ब्रज की धूली में लिपट लिपट गए। ब्रज की महिमा और ब्रज की धूली की बड़ी ही महिमा है कि किसी संत ने ये कहा है कि वहां के डाल डाल और पात पर राधे राधे हुए। तो ऐसी उनकी मन की व्यथा और उनकी व्यथा जिससे किसी से छुपी नहीं थी, ऐसी व्यथा हो गई। उसी आशय का ये भजन है जो आपने सुना भी होगा। इन पंक्तियों के माध्यम से पूरा पूरा पाठ आपको एक बार फिर से सार रूप में पता चलेगा। ये तो प्रेम की बात है ऊधो, बंदगी तेरे बस की नहीं है। यहाँ सर दे के होते हैं सौदे, आस की इतनी सस्ती नहीं है। ये तो प्रेम की बात है ऊधो, प्रेम वालों ने कब वक्त पूछा, उनकी पूजा में सुन ले ऐ ऊधो। प्रेम वालों ने कब वक्त पूछा, उनकी पूजा में सुन ले ऐ ऊधो। यहाँ दम दम में होती है पूजा, सर झुकाने की फुर्सत नहीं है। ये तो प्रेम की बात है ऊधो। इन पंक्तियों के माध्यम से आपने समझा होगा कि क्या गोपियों के मन की दशा रही होगी और ज्ञान का जो बीज रोपण करने आए थे, उनके मन में प्रेम का रोग लग गया और वह खुद कृष्ण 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 जपते जपते पागल सी अवस्था में मथुरा के लिए चल पड़े। और जब कृष्ण ने देखा कि उद्धव तुम्हारा ये खाल कैसे हुआ, तुम्हें तो ज्ञान देने भेजा था, तुम तो प्रेम का रोग लगाए। तो ये सूरदास के पद जिसे हमने पढ़ा, जाना, समझा, आपकी परीक्षा में इससे संबंधित जो भी प्रश्न आएंगे आप उसे कर पाएंगे। यहाँ पे प्रश्न है कि सूरदास जी किस क्षेत्र के महाकवि कहलाते हैं? अवध भाषा के, मैथिली भाषा के, ब्रज भाषा के या उड़िया के? तो ब्रज भाषा के कवि हैं। बाकी इन दो क्वेश्चन का आपको आंसर कमेंट बॉक्स में जाकर देना है और, और कोई आपका सुझाव या प्रतिक्रिया है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर लिखिए, आपका स्वागत है। धन्यवाद। आपका हिंदी अध्यापक, शुभ वंदन, जय हिंद, वंदे मातरम।